कि जब उस हकीकत को फासी की सजा सुना दी जाती है और इतनी बात उसकी पतनी लक्षमी को पता लगती है तो लक्षमी जेल में पहुच जाती है नियो के ने लगी के पिया जी अभी तो मेरा नया नया गोणा हो पो आए हैं अभी तो मेरे हातों की मेंदी भी नहीं छोटी और आप हो कि आप फासी पे चड़ने के लिए जा रहे हो और आए महरबानों कैसे लक्षमी समझाने लगती है हाकीकत को आए सुनते हैं सिरागनी में हे रे पिया जी क्यों चाले पड़े छोड़िके अकेली हो उमर सैना दान विपता जागी ना जेली पिया जेली पिया जी क्यों चाले पड़े छोड़े के अकेली क्यों चाले जागी ना जेली पिया जी क्यों चाले जागी ना जेली नियों कहने लगी लक्षमी हकीकत से के पिया जी अभी तो मेरी जवान अवस्ता है और आप ही मुझे छोड़ करके चले जाएंगे तो मैं किसके सहारे अपने दिन बिताओंगी किसके सहारे अपने जिंदगी काटूंगी और आए पहली बात में किसे क्या समझाने लगी हो तेरे बिने भरतार जिदकी भर मैं रोंगी नीद ना सुते सोंगी तने कित जाके टोंगी बावली सी होंगी मैं खाई न खेली उमरी जेला गाने मिं पता जागी न जेली पियाजी जागी न जेली ये लागे बागे वा जेली ये लागे जेला टोंगी कल परसो मेरा कर के लियाए जान का गरा गोद मैंना लाली लाला है सुनी हवेली वारु परसे नादान निम्ता जागी नधेली पियाची जागी नधेली और महरवानों वो लक्षमी भगवान को यान करने लगती है कि भगवान ऐसे मैंने कोण सी पाप किये हैं जो तु मुझे ऐसे दिन दिखा रहा है परिवार में ना तो मेरे भाई और ना मेरे पिताजी और जिसके साथ में मेरी साथी हुई अब वो भी फासी पर चड़ने के लिए जा रहे हैं और मैं किसके साहरे दिन काटूंगी और आए तीसरी बात में कैसे क्या कहने लगती है पहु हकीकत की दिला दे तू बाजी सत की जान खप है तेरे भगत की दिला दे तू माजी सत की जान खप है तेरे भगत की शीस पैखणी आफ़त की शीस पैखणी आफ़त की सरन तेरी लेली ओ, मर्त दान मित्ता जागी नजेली पियाजी जागी नजेली की जागी माजी है अ फुआ navy राम सुरुप गुरू ने दी पल राज को शिक्षा गुरू ने लेके परिक्षा दई फिरे सत्गुरू लेते सदा समिक्षा गुरू ने लेके परिक्षा दई फिरे गुरू लेते सदा समिक्षा सत्गुर्ले देशादा सरिक्षा जानी की नवेली उमल सेमदान विपता जागी नजेल पियाजी पियाजी की चाले पड़े छोड़े के अकेली उमल सेमदान विपता जागी नजेल पियाजी